हेलो फ्रेंट्स विल्कम बैक तो माई चैनल फ्रेंट्स आज मैं आपके लिए लेकर क्या गई हूँ सिर्फ एक चमस टेल में बनी आलू प्यास की बहुत ही टिस्टी यूनिक बिल्कुल नहीं रिसिपी जो आज से पहले आपने कभी नहीं देखी होगी बच्चों के लंच ब स्याक नहीं हो सिटिए कर लेंगे ना तो बहुत मौटे वाले होल्स के स्तेमाल करेंगे ली ना भॉत बारिक वाले होल्स का इस्तेमाल करेंगे गरेट करने के लिए व्यू पर बश्योंक beyond और बेरे ऒाड़क्र form नहीं को आसि Remote मों इस पर लले हो से अच्छे से गर्यों कर तो देखिए एक बोल में शिफ्ट कर लिया है, अब हम इसमें आड कर देंगे, एक बड़े साइस का मोटा मोटा इस तरह से कटा हुआ प्यास, देखिए बहुत बारिक नहीं कट किया है, थोड़ा सा मोटा मोटा रखना है आपको प्यास को, तो इसे आड कर देंगे हम, इसके इसमें आधा कप बारीक कट आवा शिम्ला मिर्च आड़ कर दूंगी, साथ ही मैं आड़ कर दूंगी आधा कपी बारीक कटी वी गाजर, एक बर मिक्स कर लेते हैं, यहाँ पे बच्छों की मन पसंद सब्जी आप आड़ कर सकते हैं, जो भी उने पसंद हो बारीक कट करके और बहुत ही जादा टेस्टी और हेली न्यू होती है, तो अगर आप भी देखना चाहते हैं ऐसी रिसीपीज तो भी मेरे चैनल को कर लें, सब्सक्राइब साथ ही बिल बटन और पर प्रिस कर लें, जिसे की आप पास अगे मेरे हर लेटिस्ट अपलोट की नॉटिफिकेश सबसे पहले, तो देखिए मैंने आपे सबी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें बारी कटा वहरा धनिया भी आड़ कर दिया है, अब हम इसमें आड़ कर देंगे आदा चोटा चमच, चिली फ्लेक्स, आप यहां पे लार मिच का पाउडर भी आड़ कर सकते है, साथ यह आड़ कर देंगे आदा चोटा चमच, जवायन, इससे बहुत इब बड़ी आसा फ्लेवर आता है, हातों से थोड़ा सा मसल कर डालें, डाइजेशन के लिए अच्छा होता है, एक बर फिस से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे सबी चीजों को, तो देखिए यहां अब इस सबी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है, अब हम इसमें बाइंडिंग के लिए आड़ करेंगे, फीन बड़े चमच, चावल काटा, चावल काटा नहीं है तो इसकी जग़ा पे, एक चमच, कॉन फिलार और दो चमच, सूजी के इस्तिमाल किया जा सकता है, इसक तो हम इसमें एक से दो बड़े चमच पानी आड़ करेंगे, इससे ज़दा नहीं आड़ करना है, इससे बाइंडिंग के लिए पानी आड़ करना है, और दबा के इस तरह से हाथों से देखना है, कि अच्छे से बाइंड हो रहा है कि नहीं, जब ये अच्छे से बाइंड ह लेब लागा है अमने इसमें दो से तीन बड़े चमर्ची पानी अमसर को Viya सब only reढ़ का है यहाँ दियार हो gonna प्रूचिlairे चुका है तो हैं अधा में स्नी करें का तो यह बेकरी को समान मिल औ नहां पर इसली ओनलाइन भी अबेलेबल याप लिए सकते हैं इनुकेस अगर आपके पास वर्टर पेपर नहीं है तो आप इसे किसी भी पन्नी पर बना सकते हैं या फिर एक और तरीका भी मैं आपू को बताओंगी कैसे आप इसली बना सकते हैं बिनव्लेईफ वर्टर पीपर को अच्छा से ग्रीस करने के बात क्या करेंगे जो हमने दो तयार किया था उसका हाफ ले लेंगे यानिकी आधा पूर्षन आपको ले लेना है और ग्रीस के वे बटर पीपर कि बीच यह बीच रख देंगे, अब हाथों की सायता से अच्छ हसे गुलाइ में फैला लिए इस तरह से प्रेस करते हुए, आप छोटे बड़े भी बना सकते हैं मैं या पे इसे रोटी साइस का बनाऊंगी अच्छे से यह फैल जाता है इस तरह से इस पे अच्छे से फैल भी जाता है और चिपकता भी नहीं है तो इसली आप इसे किसी भी शेप में बना सकते हैं मैंने अच्छे से इसे फैला कर पतला कर लिया है अब जितना पतला इसे बनाएंगे यह उतना ही अच्छा बनेगा, बटर पेपर तेल से अच्छे से ग्रीस किया हुआ है, तो इसली ये इसमें से निकल आएगा नहीं, तो बहुत आसानी से ये नहीं निकलता है, तूट सकता है इसमें काफी सारी सबसे आड की हुई है जिसके वज़े से भी ये तूट सकता है बाइंडिंग के लिए बहुत ही कम हमने चावल गाड़ा एड़ किया है तो इस तरह से यह काफी जदा टेस्टी बनता है तो इस प्रोसेस से अगर बनाएंगे तो बिल्कुल भी नहीं तुटेगा किसी भी पनी में भी तेल लगा करके यह प्रोसेस आप कर सकते हैं तो देखि बन तेल में यह नाश्टा बहुत ही जदा क्रिस्पी और टेस्टी बनता है अब हम अपना नाश्टा डाल लेंगे तवे पे और उपर से इस तरह से बटर पेपर को निकाल लेंगे यह देखिए कितना आसान है आप भी बना सकते हैं इस तरह से बहुत इसली यह बन जाता है देखा आपने कितनी आसानी से इसमिसे बटर पेपर निकल आया अब हम इसे धकर पकाएंगे medium flame पे 1 मिनट तक medium flame पे 1 मिनट तक पकाने के बाद इसका धकर ठालेंगे देखिए काफी अच्छे से ये set हो गया है उपर से एक दूबून टेल डालेंगे और अच्छे से ब्रश की साथा से फैला लेंगे ताकि जब हम इसे पलटे तो दूसरे साइट से भी काफी अच्छे से ये सिख जाए अब हम इसे पलट देंगे और आप देख सकते हैं नीचे के साइट से कितना बढ़िया ये सिख चुका है बहुत ही टेस्टी बनता है बहुत ही क्रिस्पी बनता है चावल के आटे की वज़े से देखे कितना बढ़िया लग रहा है सबजियों से भरा हुआ इससे पलटने के बाद दूसरे साट से भी छमश की सायता से इससे दबाते वे अच्छे से से शेख लेंगे 1 मिनट तक मेडियम फ्लेम पर तो ये अच्छे से रेडि हो जाएगा दूसरे साट से भी से शेख करके तब हम इससे निकाल लेंगे यह देखिए कितना बढ़ियां तयार हुआ हैं दूसरा वाला भी सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए तयार कर लेंगे तो आप देख सकते हैं फ्रेंट्स हमारा बहुत ज़दा टेस्टी यूनीक नया नाश्टा यहाँ पे जटपट से बनकर रेडी हो चुका है गर्म गर्म खाएंगे तो काफी ज़दा किस्पी है उपर से थोड़ी दे रखेंगे तो बहुत ही नरम मुलायम सा हो जाएगा जो लंच बॉक्स में काफी अच्छा लगता है बहुत सारी सबजियां है आप देख सकते हैं काफी ज़दा है बच्चों को लंच बॉक्स में इस तरह का नाष्टा मिल जाए तो जट से वो चट कर जाएंगे तो फ्रेंड सभी जाए और रेसिपी को ट्राइक कीजिए उमीद करती हूं आज की रेसिपी काफी ज़दा आपको पसंद आई होगी तो अगर आज की रेसि केर और मेर चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें तो बबाई गाईज यू सून और मैं नेक्स्ट वीडियो टिलेंग टेक एर ठाइक्स वचिंग मैं वीडियो थैंक यू सो मच